जैशी गणिशी दोस्तों मेरा नाम संधिया सक्सेरा है मैं मालाक्षी जूतिश और अधातिम चान से हूँ और आज हम मकर राशी वालों का कैसा रहेगा दिन उसको बताने जा रहे हैं आपके स्वास्त के बारे में धन संपत्ति के बारे में परिवार प्रेम वेवसाय और रह इसकेृ चीवन नहीं उसके लावा कि इसके दिन में आपको निवेश करनेPC बतना चाहिए इसलिए मैं आपको बताया कि धन संपत्ति के मामले में आपका अच्छा नाइम नहीं है शेर इंवेस्मेंट में नहीं करिएगा और परिवार के साथ सुकून के जीवन आप बिता सकते हैं उसे तक गुमने चल जाएं कोई फंक्षन कोई पार्टी या यह सारी चीजे आपको जो मानसि जीवन भी और दिनों से आज अच्छा रहने वाला है आप भष्षे के लिए कुछ योजना बना सकते हैं और अपने जीवन को और पी सुन्दर बैतर बना सकते हैं इसके लाब आप कोई नई चीज लॉंच करना जा रहे हैं या कोई नया काम शू करने की सोचते हैं तो ऐसा करना भी आपके लिए उचित नहीं होगा क्योंकि इस चीज के लिए अभी आपका सही टाइम नहीं आया है आज ऐसी कोई सारी चीजे होंगी कई सारी चीजे होंगी जिसको आपका ध्यान देने की अश्रक्ता होगी आपकी जीवन में सब कुछ अच्छा रहेगा वैसे तो समय को इंजॉय ही करेंगे लेकिन ऐसे दोस्तों से थोड़ा दूर रहेगा जो आपपी जिंद्गी में जहर को सकते हैं या आपको किसी दूर व्यासनी या वैस्ना की तफ लेकर जा सकते एसे लोगों से आप दूर रहेगा और कुछ भी करने से पहले सोच समझ लीजेगा क इस दिन को आप इंजोई कीजिए और साथ में मैं आपको बताऊंगी कि क्या कर सकते हैं तो शनी आपका देवता होता है मकराशी वालो शनी देव की पूजा पार्ट आपको लगती है शनी देव को तेल चड़ाईए शनीवार वाले दिन या पीपल के तेल पेड़ के नीचे रोज जल चड़ाईए संडे को नहीं चड़ा रहा है और शनीवार संडे को उसमे रात को सर्सो के तेल का दिया जलाईए इससे आपको फाइदा होगा या ओम श्री काल भहरवाय नमा का जाप करने से आपको फायदा होगा, नमश श्रीवाय का जाप करेंगे तो इससे भी आपको फायदा होगा, यह तीन जाप अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में बहुत अच्छा टाइम आ जाएगा, और शराप से दूर रही ए, जितने बाकि आपका दिन शुब हो, मंगल में हो, यदि किसी तरह की समस्य आपको है, तो 812647639 पर वाट्सव कर दीजेगा, और यदि आप पहली बार चैनल पर आई हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, बैल आइकन दबा दीजेगा, वीडियो को लाइक कीजेगा, शेर कर दो